अभी कुछ ही हफ्तों पहले हमने जाना था ए आर एफ वीडियो के अंदर कि russia एक अपना ही internet का किल स्विच बनाने जा रहा है, जिसको वो जैसे ही दबाएंगे तो जितने भी रशियन होंगे वो बाहर की वेबसाइट्स को एक्सेस नहीं कर पाएंगे और इसी के साथ साथ बाहर के लोग russia की वेबसाइट को एक्सेस नहीं कर पाएंगे, जिससे जो russia का internet है वो सिर्फ russia का ही रह जाएगा, जिसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट चल रहा है क्योंकि internet sovereignty bill के ऊपर Vladimir Putin ने सिग्नेचर कर दिए हैं, मतलब अप्रूवल दे दिया है कि करो जो जी में आता है वो करो। अब जो पावर है internet की russia के अंदर वो गवर्नमेंट के हाथ में आ जाएगी कि क्या उनके लोगों को दिखाना है क्या नहीं दिखाना है। तो बेसिकली ये एक रिस्ट्रिक्शन लगा देंगे वो अपने लोगों के ऊपर, जिसके ऊपर हम बात करने वाले हैं। मेरा नाम है भारत शर्मा, आप देख रहे हो Dekho Isko। आशा करता हूँ आज का दिन आपको बहुत अच्छा बीत रहा होगा। देखिए, सिंपल भाषा में अगर हम बात करें कि internet आम जनता के लिए क्या है, उनके लिए एक तरीके की फ्रीडम है। ठीक है, आपने कंट्री के अंदर एक रिस्ट्रिक्शन लगा रखी है कि आप इस जगह पर नहीं जा सकते, उस जगह पर नहीं जा सकते, क्योंकि वहाँ पर कुछ दिक्कतें हैं जिस वजह से आपको रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाता है कि आप अपनी कंट्री में इन इन जगहों पर घूम सकते हो। लेकिन internet एक ऐसी जगह है जहाँ पर आप कहीं पर भी जा सकते हो, कुछ भी ब्राउज कर सकते हो, कुछ भी एक्सेस कर सकते हो। हाँ, जब तक आप कुछ इलीगल नहीं कर रहे आप फ्री हो, कुछ भी करो जो भी करना है आपको internet के ऊपर। लेकिन अगर आपके ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगा दी जाती है कि भैया तुम यूट्यूब नहीं देखोगे, तुम फेसबुक नहीं देखोगे, मैंने अपने तरीके की एक website बनाई है, तुम उनको ही देखना, बल्कि मैं खुद जानता हूँ कि मेरी बनाई हुई website एकदम बेकार होगी और उनकी बढ़िया होगी, लेकिन फिर भी मैं चाहूँगा कि मेरा फ़ायदा हो, जिस वजह से मैं तुम्हें रिस्ट्रिक्ट करता हूँ कि भैया इधर ही आना वरना देख लेना मैं जेल में डाल दूंगा। इस तरीके का कुछ लॉ है। और इसी के साथ साथ एक कंट्रोवर्शियल लॉ तो वहां पर पिछले ही महीने लागू किया गया है कि कोर्ट उन लोगों को सज़ा दे सकता है जो अथॉरिटी या गवर्नमेंट की डिसरिस्पेक्ट करते हैं, इंसल्ट करते हैं, मजाक उड़ाते हैं, उनको कोर्ट सज़ा दे सकता है, जेल में डाल सकता है, फाइन लगा सकता है। तो मतलब फ्रीडम ऑफ स्पीच गई। और इसी के साथ साथ मतलब वहाँ पर आप कह नहीं सकते कि गवर्नमेंट ने ये नहीं किया, वो नहीं किया, अच्छा नहीं किया। आप बस यही कहो अच्छा अच्छा। अगर कोई बुराई करेगा तो भैया Vladimir Putin कह देगा आंख दिखाता है मादर जात, अंदर करो साले को। अभी वापस बात करते हैं russia के internet sovereignty bill के बारे में। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि वो बिल्कुल ही ब्लॉक करके रख देंगे कि russia का internet सिर्फ russia के अंदर ही चलेगा, जैसे कि नॉर्थ कोरिया के मोटू ने कर रखा है। बल्कि वहां पर कुछ ऐसा होगा कि गवर्नमेंट एक अपना सिस्टम तैयार करेगी जिससे जो भी आपकी रिक्वेस्ट होगी, मान लो आपने खोल दिया फेसबुक, आपने खोल दिया यूट्यूब, गूगल, ये फलानी ढिमकानी website खोल दी, जिसके बाद में आपकी रिक्वेस्ट जाएगी I S P के पास में, I S P से वो रिक्वेस्ट जाएगी गवर्नमेंट के उस सिस्टम में, और ये पूरी कंट्री के लिए एक ही सिस्टम होगा जिसमें जो भी आप रिक्वेस्ट डालते हो वो I S P से सीधा गवर्नमेंट के सिस्टम पे जाएगी। तो यहाँ पर वो रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं, अगर वो चाहे किसी website को ब्लॉक करना वो कर सकते हैं, अगर वो चाहे पूरे internet को ब्लॉक करना, पूरी बाहर की website को ब्लॉक करना वो कर सकते हैं, क्योंकि जो भी रिक्वेस्ट जा रही है वो I S P से गवर्नमेंट के उस सिस्टम में जा रही है। अगर लोग सोचेंगे कि हम वी पी एन का यूज़ कर देंगे तो वो वी पी एन को भी ब्लॉक कर सकते हैं, क्योंकि सारी रिक्वेस्ट उनकी I S P से अपने सिस्टम पर ही जाने वाली है। तो यहाँ पर ये जो russia के अंदर चीज़ हो रही है ये बिल्कुल गलत हो रही है, क्योंकि एक टाइम पहले अमेरिका के अंदर भी होने वाली थी जिसमें लोगों ने इसका विरोध किया था, जिसके बाद में वहां के कोर्ट ने साफ साफ मना कर दिया था कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा। और इसी के साथ साथ I S P restrict नहीं कर सकते कि भैया इस website पे नहीं जाना, उस website पे भी नहीं जाना। और इसी तरीके से इंडिया के अंदर भी हाई कोर्ट ने साफ साफ मना कर दिया था कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा इंडिया के अंदर। तो फिलहाल के लिए russia में तो ये हो रहा है। अब देखो वो क्या करते हैं क्या नहीं करते, क्योंकि लोग तो प्रोटेस्ट कर रहे हैं इसके ऊपर और साइन हो चुका है इस बिल के ऊपर। तो देखो वैसे तो उन्होंने कोई भी website ब्लॉक नहीं करी है, क्योंकि ये ऑर्डर करीबन दो हज़ार इक्कीस के करीब में पूरा होगा, क्योंकि जितने भी I S P हैं, जितने भी टेलीकॉम वहाँ पर हैं, तो उनको दो हज़ार इक्कीस तक की डेडलाइन दी गई है कि आपको इस जो गवर्नमेंट का सिस्टम है इसके थ्रू ही ये सारी रिक्वेस्ट भेजनी पड़ेंगी, वरना भैया आपका ये तामझाम बंद करो और जाओ किसी और कंट्री में। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही था। अगर वीडियो आपको पसंद आती हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर जरूर करना और अपनी राय जरूर बताना कि क्या ये सही हो रहा है russia के अंदर जो वहां का Vladimir Putin कर रहा है। मेरे हिसाब से तो गलत हो रहा है, क्योंकि एक फ्रीडम होती है internet की कि आप कहीं पे भी जा सकते हो, आप कुछ भी पढ़ सकते हो और इस पर रिस्ट्रिक्शन वो लगा सकते हैं या नहीं लगाते, देखते हैं। फिलहाल के लिए इसी टाइप की और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और सब्सक्राइब किया तो बेल का आइकॉन जरूर दबाना, वरना आपको मालूम भी नहीं चलेगा कि मैंने कोई वीडियो डाली भी है।
परेशान हो गए हम लोग ढाई साल से, ये भी परेशान हो गए, हम भी परेशान हो गए। करो फिर। जब तक हम कह रहे थे करो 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 तो कह रहे थे तुम करो, आज हमने कर दिया तो कह रहे हम करेंगे, तो करो ना भाई, कर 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 करना, करो ना भाई, क्यों नहीं कर रहे?